13 दिसंबर से 19 दिसंबर 2020, कुम्बराशी साबित होगा सबसे हट के सबतह, कुछ भी मांगो आपको मिलकर ही रहेगा दोस्तो ग्रहन अक्षत्रों की लगातार बदलती चाल मनुश्य की जीवन को तरह तरह से प्रभावित करता है कभी व्यक्ति को अपने जीवन में हर तरप से शुबन नतीजे मिलते हैं तो कभी जीवन में परेशानिया उत्पन होने लगती है जोतिश के जानकारों के अनुसार जो भी उतार चड़ाव हमारे जीवन में आते हैं इसके पीछे ग्रहन अक्षत्रों की चाल मुख्य जिम्यदार मानी गई है यदि राशी में ग्रहों की चाल ठेक है तो इसकी वज़े से शुबफल की प्राप्ती होती है परन्तु इनकी स्थिती ठेक ना होने के कारण विप्रीत परस्थिती उनसे गुजरना पड़ता है हर किसी व्यक्ती की राशी उसके लिए बहुती महतोपुन बताई गई है राशी की सहयता से बहुशे से जुड़ी हुई जानकारिया हासिल की जा सकती है जोतिश गनाना के अनुसार आज हम आपको कुंबर राशी के बारे में बताने वाले है 13 से 19 दिसंबर ये सब्तह कुंबर राशी के लिए साबित होगा सबसे हटके सब्तह आप इन दिनों में कुछ भी मांगो वो आपको मिलकर ही रहेगा आप अपनी विरोधियों को परास्त करेंगे किसी नई योजना में आपको भारी मुनाफ़ा मिल सकता है काम के सिलसले में अच्छे नतीजे हासिल होंगे आप अपनी बुद्धी के बल पर बहुत से योजनाओं को अन्जाम दे सकते हैं आपके अदूरी मनोकामना हूरी होगी सूक सादुनों में बड़ोत्री होगी बही बहनों के साथ चल रहा मतब्यद दूर हो सकता है प्रवावशली लोगों की मदद से करियर में आगे बढ़ेंगे आप अपने कामकास से काफी संतुष्ट रहेंगे नोकरी के शेत्र में अधिकार बढ़ेगा आपके दोरा की गई महनत रंग लाईगी आप मांसिक रूप से खुद को हलका मसूस करेंगे घर में धार्मी कारेकरम का भी आयोजन हो सकता है दोस्तो ऐसे ही कुछ महतो पुर्णा बाते आज की सुड़ों में बताने वाले हैं तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और भूलेनाजी का अशिर्वा चाहते हो तो कमेंड में जै भूलेनाजी लिखना ना भूले साथ ही हमारे चैनल ट्रेंडिग राशिपल को सब्सक्राइब जरू करें तो आईए राशिपल की मदद से जानते हैं आखिर में आपके सितारे क्या करते हैं सबसे पहले बात करते हैं आपका सामाने राशिपल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में आने वाला समय आपके लिए अच्छा है यदि किसी नए काम के लिए अपने सोचा है तो यह विचार सही है जीवन साती के साथ आप थोड़ा समस्य महसुस कर सकते हैं किसी उलजे हुए टेड़े मामलों को नेपताने में किसी भी परकार के जल्दबाजी करना आप के लिए हानिकारक होगा आप दुसरों के मामले में ना ही पड़े तो यह आप के लिए अच्छा होगा अफिस, कार्यक्षेत्र और समाज में कुछ लोग आपको किसी काम के लिए चुनती दे सकते हैं इसमें चिंता की कोई बात नहीं है किसी भी परकार के टक्राव वाली स्थिती से बचने का प्रयास जरू करे अगर हम ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो बे रोजगारों को रोजगार के नए आउसर मिल सकते हैं कुछ नए लोगों से जुडने का आउसर आपको मिलेगा अपनी कार्य कुष्यलता का सही से उपयोग नहीं कर पाने से आप थोड़े परेशान हो सकते हैं एक समय में केवल एकी कार्य को हाथ मिले अधिक को हाथ मिलेंगे तो कार्य धंग से पूरान नहीं हो पाएगा कोई आपके विरुद शड़े अंतर कर सकता है इसलिए साउधान रने के आउशकता है आपका अधिक तरसमे अपने रिस्तिदारों, बच्चों और पड़ोसियों के साथ वितेगा मन ही मन किसी यात्रा के लिए योजना बना सकते हैं अभी आप समवन स्पेशल से अलगाओ या धन के नुकसान के कारण चिंतित हो सकते हैं करियर में परिवर्तन आपकी जीवन में नया बदलाव लाएगा जिससे आप स्वई को भागेश अली महसूस करेंगे विदेशी संपरक से आपको नए विकल्प मिलेंगे दूसरों पर निर्बन ना रहें और अपनी किस्मत खुद बनाएं जीवन में परियस के बाद ही अच्छे परणाम मिलते हैं आप जो चाहते हैं वो आपको मिलेगा जिससे आपकी लोगप्रियता भी बढ़ेगी दूसरों की विचारों और बातों को अच्छे से सुनें क्योंकि बाचित अच्छे व्यवसाई की कुझी है याद रखें कि ये सितारे आपके भागे को तई नहीं करते बलकि इसे हम खुद तई करते हैं अगर हम करियर राशिपल की बात करें तो आप एक कलाकर या हस्त शिल्पी है तो दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा है आप पाएंगे कि आप ये कलातमक्ता अपनी चरम सीमा पर हैं इसलिए आप बहुत बढ़िया विचारों को जन्म देंगे अगर आप किसी संस्तान में काम करते हैं तो आपके उच्छ अधिकारी किसी प्रोजेक्ट के लिए आपकी सरहना करेंगे इसके लिए आपको बोनस या फिर प्रमोशन भी मिल सकता है दोस्तो अगर हम लव राशिपल की बात करें तो काम में व्यस्तर रहने के कारण आप अपनी जीवनसाती को समय नहीं दे पा रहे हैं जिससे जुदाई का बहुत सता सकता हैं अपनी इस बुरे ड्रिम से बचने के लिए साथी से खुल कर बात करें रोमान सूक और अंतरंगता आपको एक नई दुनिया में ले जाएंगे आपकी कोशिशों में आपके प्रियजन भी सहयो करेंगे अपने प्रियतम से एक किस या टाइट हग भी आपका पुरसकार हो सकता है दोस्तो आखिर में कुम्बराशी की स्वास्तराशिपल की बात करें तो क्या आपका वजन आपके दिमाग में हर समय रहता है अब वहब वक्त आ चुका है जब आपको गंबिरता से ध्यान देने की अवशकता पड़ीगी और ये आज यही शुरू कर दें तो दोस्तो यहती कुम्बराशी के बारे में अब बात करते हैं दिन के हिसाब से करे ये उपाए चमक जाएगा भाग्य पैसिन से भर जाएगी तिजोरी दोस्तो हर कोई अपने जीवन में श्यान्ती चाता है लेकिन कई बार श्यत्रों की वज़े से जीवन की श्यान्ती भांगो जाती है और सपलता आपसे दूर भागने लग जाती है अगर आपकी जीवन में भी कई सारे दुश्मन है जो कि आपके हर कारे में बादा उत्पन्नक कर रहे हैं तो आप घबराए नहीं बस हमारे दोरा बताए गे उपाएं को कर दे रोज घर से निकलने से पहले इन उपाएं को करने से आपको कारे में सपलता मिलेगी और आपके दुश्मनों का नाश हो जाएगा यह उपाए बेहदी सरल है और इनकी मदद से जीवन को सुकमाई मनाए जाता है तो आए नजर डालते हैं उन उपायों के बारे में सबसे पहला है सोमवार का उपाय सोमवार के दिन घर से बाहर निकलते समय ये उपाय जरू करे इस उपाय के अनुसार आप चेक्स वाले वस्तर ही पहने और घर से बाहर निकलते वक्त अपनी चेहरे को कांच में देख ले ये उपाय करने से जिस कारे के लिए आप घर से बाहर जा रहे हैं वो ज़रूर सपल होगा दोस्तों मंगलवार की उपाय के बारे में भात करें तो मंगलवार के दिन लाल या गुलाबी वस्तर पहने और घर से बाहर निकलते समय अपनी मुहों को गुड से मिटा करे ऐसा करने से दुश्मन आपका कुछ भी नहीं बिकाड पाएंगे और जिस कार्य के लिए आप जा रहे हैं वो सफल हो जाएगा बुद्वार के अगर हम उपाई की बात करें तो बुद्वार के दिन हरा वस्तर पहने और घर से निकलते समय अपनी मुहों में धनिया का पत्ता डाल दे आपका कार्य बिना किसी बादाग होके हो जाएगा गुरुवार का उपाई गुरुवार के दिन सफेद या पीले रंग के वस्तर धारन करना अति उत्तम होता है और इस रंग के कपड़े धारन करने से कालमिक केवल जीत ही हसिल होती है वही घर से निकलते समय आप जीरा भी जरूर खा ले शुकुरार के अगर उपाई की बात करें तो शुकुरार के दिन सफेद रंग के या हलके पीले रंग के कपड़े धारन करें और अगर किसी काम से घर से बाहर जा रहे हैं तो दही जरूर खाए आप चाहे तो दही में चिनी भी मिला सकते हैं अगर हम शनिवार के उपाई के बारे में बात करें तो शनिवार के दिन काले रंग के वस्तर पहने और घर से बाहर निकलने से पहले थोड़ा सा अधरक खाले अधरक खाकर काम पर जाने से काम सफल होता है और दुश्मनों के कारण होने वाली समस्या आसनी से हल हो जाती है आकरी है रैवार का उपाय रैवार को आप नारंगी वस्तर धारंग करे, किसी काम से अगर बाहर जाना पड़े तो पान या घी खाकर ही निकले कारे अच्चे से पूर्ण हो जाएगा और दुश्मनों पर विजय हसल होगी दोस्तो हमारे दुवारा बताएगे उपाय बेहदी लाबजनक है और इने करने से केवल शुपपल ही नहीं मिलता बलकि इनसे आपको बहुत बड़ा फायदा भी होता है इन उपायों को करने से साथ-साथ आप रोज अपने गुरू, कुल देव और इस्ट देव का स्मराण भी करें और किसी भी कार्यों को करने से पहले इनका अशुर्वाद भी जरूले आपका कार्य मंगल करी होगा और बिना बदाओं के भी पूर्ण हो जाएगा तो दोस्तो यहत्य कुछ उपाय जिने अपनाने से आपकी किसमत चमा सकती है तो दोस्तो आज की सुड़ों में बस इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक दरू करेगा साथ ही हमारे चैनल ट्रेंडिंग राशिबल को सब्सक्राइब करेगा तो मिलते एक नए वीडियो के साथ धन्यवाद